नमस्कार दोस्तों, मैं Raju Jiyani एक बार फिर से आप सबके लिए लाया हूँ एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट जिसका हमें बेसब्री से इंतज़ार था, जो कि है video recorder. EZ Cap EZ Cap EZ Cap company का full HD video recorder, जिसके अंदर आप M P four files directly record कर सकते हैं, एस डी कार्ड सपोर्ट दिया हुआ है। इसके अलावा इस रिकॉर्डर का प्लस पॉइंट है कि इसमें आपको hdmi और sdi दोनों ही इनपुट दिए हुए हैं। पिछले काफ़ी टाइम से हम लोग एक रीजनेबल रेट का रिकॉर्डर ढूंढ रहे थे, क्योंकि हम मार्केट में देख रहे थे तो ब्लैक मैजिक के रिकॉर्डर अवेलेबल हैं, निंजा के अवेलेबल हैं, लेकिन इन सब के अंदर जो फाइल साइज़ जो बनती है बहुत ही बड़ी फाइल साइज़ बनती है। लेकिन हमारे जो रूटीन पर्पस के जो वर्क होते हैं, जैसे वेडिंग हो गया, छोटे-छोटे स्टेज प्रोग्राम्स हो गए, तो उसके अंदर हमें इतनी ज़्यादा क्वालिटी की, इतनी बड़ी फाइल साइज़ की ज़रूरत नहीं होती है। एंड में हमें लोगों को देने के लिए तो M P four file convert करके ही देनी पड़ती है। तो इस कंडीशन में हमारे स्टोरेज बहुत ही ज़्यादा यूज़ हो रहे थे। जैसे आप निंजा यूज़ करते हैं तो एक घंटे का 40 से 50 एम बी का फाइल बनता है मिनिमम। इसके अलावा ब्लैक मैजिक का रिकॉर्डर अगर आप यूज़ करते हैं तो उसमें भी 36 या 38 जी बी का एक घंटे का फाइल बनता है। तो इन सारी मुसीबतों के बाहर निकलने के लिए हमारी रिक्वायरमेंट थी कि एक छोटी फाइल साइज़ वाला, मतलब कि कंप्रेस फाइल साइज़ वाला एक अच्छा रिकॉर्डर स्क्रीन के साथ hdmi और sdi दोनों ही इनपुट के साथ अवेलेबल हो, तो ऐसा रिकॉर्डर अभी आ गया है। ये रिकॉर्डर अपना स्टूडियो प्राइवेट लिमिटेड अहमदाबाद और बॉम्बे ने इंपोर्ट किया है, जिसका मार्केटिंग अपना स्टूडियो और Screenking Multimedia दोनों ही ऑल ओवर इंडिया में कर रहे हैं। तो इसके लिए इसका अनबॉक्सिंग करके मैं आपको अभी दिखाता हूँ, तो उसके अंदर ही मैं सारी जानकारी आपको दे दूंगा। तो आइए देखते हैं ezcap full HD recorder. ये देखते हैं हम ezcap का full HD recorder. ये एक वाइट बॉक्स में इस तरह से आता है। सबसे ऊपर आपको मिलेगा रिकॉर्डर, ये उसका ढाई इंच का स्क्रीन है। ये एसेसरीज मैं आपको दिखा देता हूँ। ये उसका क्विक स्टार्ट गाइड है, पावर एडेप्टर, ये हॉट शू, रिमोट और mini S D I to S D I cable. मैंने जैसे पहले ही बताया कि ये रिकॉर्डर ऐसा रिकॉर्डर है कि जिसके अंदर आपको sdi और hdmi दोनों ही इनपुट अवेलेबल है, बट sdi जो है वो मिनी sdi पिन है, तो इसलिए कंपनी ने आपको इसके लिए mini S D I to S D I converter cable दिया हुआ है। यह आपका ऐसे लग जाएगा और सामने की साइड आप अपने कैमरा या प्रोफेशनल स्विचर उसमें से sdi आउट निकाल के इसमें लगा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे hdmi आउट भी दिया हुआ है, तो आप जो भी इनपुट करते हैं उसका आपको आउटपुट मिल जाता है। ये पिन आपको प्रेस करके लगानी है तो लॉक हो जाती है, फिर से निकालने के लिए फिर से प्रेस करनी है तो वो बाहर आ जाती है। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसके अंदर आपको power connection DC five volt दिया हुआ है। फाइव वोल्ट की मदद से क्या होता है, इसके अंदर ऑलरेडी बैटरी बैकअप तो है ही, ये डेढ़ घंटा बैटरी के ऊपर चल सकता है। बट पाँच वोल्ट पावर की वजह से आप पावर बैंक का भी यूज़ करके रिकॉर्डर को रिमोट एरिया में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे इसकी ऑन ऑफ की स्विच दी हुई है। ये जैक पिन आउट है, जहाँ से आप हेडफोन आउट निकाल के रिकॉर्डिंग के दौरान ऑडियो लेवल चेक कर सकते हैं। ये एसडी कार्ड का स्लॉट है, जिसके अंदर आप अपना एसडी कार्ड लगा के उसमें रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ नीचे की साइड आपको हॉट शू माउंट दिया हुआ है। ये जो माउंटिंग का कन्वर्टर जो है ये इसके साथ अवेलेबल है। ये आप यहाँ पे लगा के किसी भी कैमरे के ऊपर ये रिकॉर्डर फिट करके मोबिलिटी में भी शूट कर सकते हैं। आप कहीं पे भी घूम फिर के उसका रिकॉर्डिंग भी इसके अंदर कैमरे के अलावा एक्स्ट्रा रिकॉर्डर की तरह यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से मैं रिकॉर्डर स्टार्ट करता हूँ। ये हमारा रिकॉर्डर स्टार्ट हो गया है। ये सारे फंक्शंस जो यहाँ पे दिए हुए हैं वो सारे रिमोट कंट्रोल में भी दिए हुए हैं। यहाँ से भी आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये आपके सामने एक इंडिकेशन आ गया, नो कार्ड, मतलब कि इसके अंदर कोई भी कार्ड अवेलेबल नहीं है। ये डेट टाइम फॉर्मेट जो आपने सेट किया हुआ है, वॉल्यूम लेवल और माइक वॉल्यूम लेवल। यहाँ से आप वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हैं और यहाँ से आप फ़ोटो कैप्चर कर सकते हैं। ये उसका मेनू है। यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ, ये देखिए मेनू ओपन हो गया है। पावर सेव मोड, उसमें आप मिनट सेट कर सकते हैं। यहाँ से आप अप डाउन करके बाकी के फीचर्स यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो है क्वालिटी। तो क्वालिटी में हमारे पास यहाँ पे तीन ऑप्शन है, सुपर फाइन, फाइन और नॉर्मल। सुपर फाइन में आपका वीडियो जो रिकॉर्ड होता है वो 22 Mbps पे रिकॉर्ड होता है। फाइन में आपका वीडियो रिकॉर्ड होगा 16 Mbps पे और नॉर्मल मोड में आपका वीडियो रिकॉर्ड होगा 12 Mbps पे। ये मैं यहाँ से रिटर्न हो जाता हूँ। ये डेट टाइम आप सेट कर सकते हैं यहाँ से। ये लैंग्वेज ऑप्शन दिया हुआ है, ये डेट स्टैम्प आप ले सकते हैं जैसा भी आपको रखना हो। और नीचे जाएंगे तो यहाँ पे शेड्यूल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है। सिस्टम के अंदर आप रिकॉर्डर की फर्मवेयर चेक कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, कार्ड की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। यहाँ पे अभी कोई भी कार्ड डला हुआ नहीं है। इसके अलावा यहाँ फॉर्मेट में जाके आप कार्ड को फॉर्मेट यहाँ से कर सकते हैं। तो ये बहुत ही नॉर्मल तरह का रिकॉर्डर है जिसके अंदर आप बहुत ही आसान मोड में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। MP4 file directly आपको दे देता है, जिससे कि आप छोटी फाइल साइज़ से लोगों को मूवमेंट MP4 file देता है, जिसकी मदद से आपके सिस्टम में बहुत ही कम जगह रोकता है और आपको मोबिलिटी मोड में, मतलब कि बैटरी के ऊपर चलता है, इसलिए आपको मोबिलिटी भी देता है। इसके बैटरी डेढ़ घंटे से दो घंटे तक चल सकती है और पावर एडेप्टर भी इसके साथ अवेलेबल है। इसके अलावा आप पावर बैंक की मदद से भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। Very much.